Hello everyone, hello dear students, ATP star learning platform में मैं vineet khatri आप सभी का तहे दिल से स्वागत करता हूं। गाइस कैसे हो आप सब? ध्यान रख रहे हो अपना, अपनी फैमिलीज का? Guys take care of yourself and your family and guys make sure you hit the like button right now. और आपने अभी तक अगर वो लाल बटन सब्सक्राइब का नहीं दबाया गाइस, अभी कभी सब्सक्राइब कीजिए चैनल को ताकि कोई भी अच्छा वीडियो आपसे मिस ना होने पाए। So guys, JEE Main is 15 days away, 15 दिन हमारे बल्ले बिल्कुल बहुत ही फाइनली करीब पहुंच चुका है। एंड आज इस छोटे से सेशन में मैं आपको बताने वाला हूं उन खास बातों के बारे में जिनका आपको ध्यान जरूर रखना है। तो इस वीडियो को एंड तक आप जरूर देखें। I think it might be very very helpful for all of you. Okay guys, तो देखिए शुरू करते हैं। सबसे पहली बात, फोकस ऑन your strength. देखिए ये जो समय होता है, ये जो लास्ट का टाइम होता है, इस समय हमें हमारी कमजोरी पे ध्यान नहीं देना होता, ठीक है? क्योंकि देखो याद रखना एक छोटी सी बात, the thing on which we focus magnifies, the thing on which we focus magnifies. अगर हम अपनी परेशानियों पे फोकस करेंगे तो परेशानियां बढ़ जाएंगी, अगर हम अपनी खुशियों पे फोकस करेंगे तो खुशियां बढ़ जाएंगी, ऐसा होता है। सिमिलरली अगर आप अपनी स्ट्रेंथ पे फोकस करोगे तो आपको बहुत पॉजिटिव फीलिंग आएगी, यानी ये वक्त है पॉजिटिव फीलिंग का, कॉन्फिडेंस को बढ़ाने का, ना कि गिराने का। Got it everyone? तो जो भी आप कर चुके हो, जितना भी सिलेबस आपने ठीक से किया है, इस समय उसी पे आपको फोकस करना है, उसी से आपका अच्छा रिजल्ट आ जाएगा। Don't worry at all. यानी focus on your strength and new topics के चक्कर में अब पढ़ने की जरूरत नहीं है, क्योंकि इतना टाइम एडिशनल आपको मिल गया, इतने समय से आप तैयारी कर रहे हो, तो जो आप अब तक नहीं कर पाए उस पर अब समय वेस्ट क्यों करना है, है ना? तो वैसी गलती नहीं करनी है। Focus on your strength. अगली चीज, अब करें क्या क्या भाई इस समय, रिवीजन कैसे करें, क्या करें? तो देखो यार सारी बातें मैं एक एक करके बताऊं। सबसे पहले टेस्ट पेपर्स। देखो यार टेस्ट उतने ही दो, टेस्ट उतने ही दो, वैसे तो एनटी अभ्यास वाले पेपर्स हैं ही, टेस्ट उतने ही दो लेकिन जितने आप एनालाइज कर पाओ। सिर्फ रेंडमली बहुत बहुत सारे टेस्ट देने का जल्दीबाजी से कोई फायदा नहीं है, है ना? तो टेस्ट उतने दीजिए जितने आप ढंग से एनालाइज कर सके। अगर आपने एनटी अभ्यास वाला या एटीपी ऑनलाइन टेस्ट सीरीज जो भी आपने कर रखा है उसको आप एनालिसिस जरूर करो। अगर आपने अब तक टाइम नहीं निकाला तो उसको उस पर आप टाइम निकालो, ठीक है। एक चीज जो मैं बहुत पहले भी आप सभी को बता चुका था वो फाइनली होने वाला है गाइस। जो मैंने बताया था 7 डेज का एक जबरदस्त कोर्स होने वाला है। कब होने वाला है? jee main से जस्ट पहले, यानी jee main से 7 दिन पहले ऑल्टरनेट डेज पे 3 फुल टेस्ट होने वाले, 3 ऑल इंडिया टेस्ट होने वाले, ठीक है। उस कोर्स का नाम मैं आपको बता देता हूं, उस कोर्स का नाम है फाइनल स्टेप कोर्स, जो मैंने बहुत पहले भी आपको बता दिया था।
ये बहुत अमेजिंग कोर्स होने वाला है। इसमें 3 टेस्ट होंगे। टेस्ट होगा, अगले दिन एनालिसिस डिस्कशन होगा हर सब्जेक्ट का, यानी लास्ट के 7 दिन तो आप ATP star में बुक कर लो। ये लास्ट के 7 दिन जो है वो आपको बिताने हैं फाइनल स्टेप कोर्स में। इस फाइनल स्टेप कोर्स में 3 फुल टेस्ट होंगे, समझ रहे हो ना? ये 3 फुल टेस्ट जो होंगे और इनका एनालिसिस भी होगा। मोस्ट प्रोबेबली वो एनालिसिस जो होगा वो लाइव एनालिसिस होगा, हर सब्जेक्ट का एनालिसिस होगा, और ये कोर्स हमारी ऐप पे एंड वेबसाइट पे अवेलेबल होगा। गॉट it guys? ठीक है, मैंने बताया आपको कितने टेस्ट होने वाले, 3 टेस्ट बिल्कुल एग्जैक्टली jee main के लेवल के होंगे, और पैन इंडिया इस कोर्स के अंदर स्टूडेंट्स मतलब ट्राई करेंगे, एग्जाम देंगे, तो उससे क्या होगा, आपको एनालिसिस भी हो जाएगा कि आप कहां पे स्टैंड करते हो, और कॉन्फिडेंस गारंटीड है आपका इससे बूस्ट होगा। यानी ये कोर्स बनाने का हमारा प्लान ये था कि भाई रियल एग्जाम से पहले अगर आप 3 फुल टेस्ट बिल्कुल उस एग्जाम से जैसे मतलब दे दोगे और एनालिसिस कर लोगे तो आपके मार्क्स में 20-30 नंबर का कम से कम फर्क पड़ सकता है। बस और क्या चाहिए। अगर लास्ट टाइम में लास्ट के 7 दिन की तैयारी में हमारे अगर मार्क्स 20-30 बढ़ जाते हैं तो परसेंटाइल में काफी सिग्निफिकेंट असर पड़ता है। यानी याद रखिए फाइनल स्टेप कोर्स आपको ज्वाइन करना है, ठीक है ना। ये सीधी बात है, एज ए सीनियर मैं आपको बता रहा हूं, ये आपको करना ही है, ठीक है। That will be best for you. अगली चीज शॉर्ट नोट्स। रिवीजन करने के लिए इस समय आपने अपने शॉर्ट नोट्स बना लिए होंगे, नहीं बनाए हैं तो आप अभी बना लीजिए, क्योंकि लिखते हुए रिवीजन करना is the best way of revising. यानी कोई भी फॉर्मूला है, की पॉइंट्स हैं, उनको आप रिवाइज कीजिए by using those short notes. या आपने नहीं बनाए तो आप बना लो, लेकिन ये बहुत अच्छा वक्त है, बहुत इंपॉर्टेंट वक्त है गाइज माइंड मैपिंग करने का, मेंटल रिवीजन करने का। ये बेस्ट टाइम होता है क्योंकि इस समय तक हमारे बहुत सारे चैप्टर्स बहुत अच्छे से हम कर चुके होते हैं, ठीक है। तो मेंटल रिवीजन अगर आप करोगे तो आपका कॉन्फिडेंस बहुत बूस्ट हो जाएगा। मेंटल रिवीजन कैसे करते हैं ये मैंने पहले भी बना रखा है, आप उसको चेक कर सकते हो माइंड मैपिंग के नाम से। लेकिन सिंपल अगर मैं आपको बताऊं तो जो भी आपका चैप्टर है आप उसको मेंटली अपने दिमाग में दोहराइए। जैसे मैं एग्जांपल आपको देता हूं, जैसे कि ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में जीओसी है, तो जीओसी में आपके क्लियर होना चाहिए कि अच्छा जीओसी में क्या क्या आता है। आंखें बंद करके सोचिए, है ना, कि जीओसी में अपना आता है इंडक्टिव, रेजोनेंस, हाइपर कॉन्जुगेशन, इनके application, acidic strength, basic strength, ये दिमाग में क्लियर होना चाहिए। अब इंडक्टिव की खास खास क्या क्या बातें हैं, इंडक्टिव सिग्मा इलेक्ट्रॉन का डिस्प्लेसमेंट है, ये सब दिमाग में फिट होना चाहिए। रेजोनेंस में रेजोनेंस क्या होता है, it is a stronger effect. Resonance के अलावा प्लस एम कैसे देखते हैं, माइनस एम कैसे देखते हैं, एरोमेटिसिटी कैसे चेक करते हैं, एंटी एरोमेटिक क्या होता है, एंटी एरोमेटिक डाइमराइज करते हैं, ठीक है। हाइपर कॉन्जुगेशन के एप्लीकेशन क्या है, हीट ऑफ कंबशन कैसे चेक करते हैं, हीट ऑफ हाइड्रोजनेशन कैसे देखते हैं, बॉन्ड लेंथ कैसे देखते हैं, ये सारा का सारा आपके दिमाग में होना चाहिए, समझ रहे हो। क्योंकि एग्जाम के दौरान जब आपको बढ़िया मचाना है, उस दिन बढ़िया परफॉर्म करना है, ये दिमाग ही आपकी हेल्प करेगा, समझ रहे हो क्या। यानी सिर्फ किताबी रिवीजन से, बार बार पन्ने पलटने से काम नहीं चलेगा गाइज।
मेंटल रिवीजन करो, यानी किताब अपने सामने रखो, कॉपी अपने सामने रखो और सोचना शुरू कर दो, है ना। शॉर्ट नोट्स को यानी आपके दिमाग में होने चाहिए शॉर्ट नोट्स, ठीक है, कि पहले क्या था, फिर क्या था, फिर क्या था, एसिडिक स्ट्रेंथ कंपैरिजन कैसे करते हैं, बेसिक स्ट्रेंथ कंपैरिजन कैसे करते हैं, कौन कौन से खास क्वेश्चंस हैं, खासकर उन चीज़ों पे ध्यान दीजिएगा जहां पे आप अटकते हैं, जहां पे आप फंसते हो, उन पे आप फोकस ज़्यादा कीजिए। नॉर्मली हम रिवीजन में उन्हीं चीज़ों को बार बार रिवाइज करते रहते हैं जो हमें ऑलरेडी आता है या जिन पे हम अटकते नहीं हैं, और बार बार वो पार्ट स्किप हो जाता है जो हमें एक्चुअली अच्छे से रिवाइज करना होता है। तो रिवीजन के दौरान उन पार्ट पे आप ज़्यादा फोकस करें जहां पे अटकने के चांस आपके ज़्यादा है। Got it guys? बस इतना अगर आप इस समय पे करोगे आपका कॉन्फिडेंस गारंटीड है बूस्ट होता जाएगा। और सबसे बड़ी बात, डिस्ट्रैक्ट होने की जरूरत नहीं है किसी भी चीज से। आप सभी एटीपीएंस हो एंड एटीपीएंस अटमोस्ट फोकस से अपनी तैयारी करते हैं और बहुत अच्छा रिजल्ट दिखाते हैं, यानी बाकी सब स्टूडेंट से एटीपीएंस हटके हैं। अगर आपने इस वीडियो को अभी तक देखा है तो नीचे सिंपल आपको इतना लिखना है, I am an ATPian, I am an ATPian। पता भी लग जाएगा रियल में एटीपीएन जो है वो कितने हैं, जेन्युइन जो होते हैं, जिनको पता है कि रियल में किस तरीके से सिंसियरली तैयारी करनी होती है। Got it everyone? Okay guys, so बस जो मैं बता रहा हूं इन बातों का ख्याल रखिए, अपनी सेहत का ध्यान रखिए, because health is most important. Take care of yourself and regularly थोड़ा बहुत एक्सरसाइज या थोड़ा योगा कीजिए, क्योंकि उससे you will feel relaxed, comfortable feel करोगे, बॉडी अच्छा फील करेगी, तो कॉन्फिडेंस अच्छा रहेगा। गॉट it everyone, है ना? तो बस stay focused, that is the most important thing which you can do, and the key point is focus on your strength dear ATPian. Okay guys, and finally last के 7 दिन में ये कोर्स आएगा ही आएगा, फाइनल स्टेप कोर्स, जिसमें 3 ऑल इंडिया टेस्ट होंगे, जिसमें thousands of students will appear and it will be amazing. Okay dear students, so बस that is it. I wish you all the best, है ना। आता रहूंगा लास्ट में भी, लेकिन मैंने सोचा एक कभी एक वीडियो इस तरह का जरूर बनाना चाहिए था, है ना। Okay everyone, bye bye, take care and love you all.